स्टूडेंट आज हमें स्टार्ट करेंगे एक्सेसाइज 1.6 क्लास 9 का और इसमें हमारा जो पहला कोशिशन है वो है कोशिशन नबर 1 का वो है फाइंड 64 2 यह हमें सॉल्फ करना है हम जानते हैं एक्स्पोनेट के लॉज को हम यूज करेंगे यहां पर हम जानते हैं एक्स्पोनेट क्या होता इस वे आफ राइटिंग अफ बिगर नंबर इनर स्मालर फॉर्म तो 64 को आप जानते हैं कि मैं लिख सकता हूं तो इसको मैं यहां पर 64 की जगे आप जानते हैं कि जब यह इस तरीके से होता तो यह मल्टिप्लाव जाता है तो 6 इंटू 1 बाइ 2 जो कि हो जाएका 2 नुमेरेटर 6 टू दी 1 अपाउं 2 तू 3 जाए 6 जो कि हो जाता है 2 इंटू 2 इंटू 2 8 इसके बाद हमारे पर सेकेंड दे रखा है वो दे रखा है 32 32 दे रखा है और यह दे रखा है 1 तू दी पावर 5 32 वोन तू दी पावर 5 आप इसको भी 32 को भी तो कि फरम लेख सकते हैं 2 तू तू पावर 5 आपका जोगता है यह 32 होता है 2 जो 4 तू जो 8 तू जो 16 तू जो 32 1 2 3 4 5 और प्रैकेट के बाहर आप जानते हैं यह फिर मल्टिप्लाव जाएगा 5 इंटू 1 बाइ 5 जो कि होगया 2 तू दी पावर 5 अपाउं 5 जो कि होगया 2 तू दी पावर 1 टू जो जो आपका इसके बाद थर्ड हमारा 125 125 तू दी पावर थर्ड हमारा 125 तू दी पावर 1 बाइ 3 आप जानते हैं अगर आप इससे ऐसे लिखें तो 125 तू दी पावर 1 बाइ 3 आप इसको 5 पर फॉर्म में लिख लें 5525 तू दी पावर 5 तू दी पावर 3 इसको आप यहां लिखें 125 को आपने एक्स्पोनेंट फॉर्म में लिख लिख लिए कि मल्टिप्लाइब 1 बाइ 3 से जो क्यों हो जाएगा आपका 5 और 3 का मल्टिप्लाइब 3 अपाउन इसके बाद हम आते हैं कोश्च नमबर टू पर कोश्च नमबर टू है आपका इसमें कहना है पॉइंट करना है पहला है इसका फर्स्ट है नाइन और पावर में 3 बाइट 2 फिर उसी तरीके से 9 को आप आपका 3 के स्क्वार होता है और चुब भार को तो वह मल्टिप्लाइब में हो जाता है तो यह कहां 3 2 मल्टिप्लाइब 3 अपाउन 2 2 से 2 कैंसल हो जाएगा यह हो जाएगा 3 टू पावर 3 जो कहां जाएगा 3 इंटू इसके बाद आपको दे रखा है 32 टू दी पावर 2 बाइफ आपको बता है 32 को फिर एक्स्पोनेंट फॉर्म में लिखा जा सकता है जो कहीं होता है 2 टू पावर 5 से जो कहीं हो जाएगा 2 पावर 5 मुल्टिप्लाइट मुल्टिप्लाइट 2 बाइफ 5 यह 5 से 5 कैंसल हो जाएगा तो बजे का 2 टू पावर 2 जो कि आंसर आगे आपका 4 इसके पाथ आपका मैं 4 पार्ट को ले लेता हूं जो कि है 125 पावर माइनस 1 पाई 3 अगर पावर माइनस 1 पाई 3 होती है तो आप जानते हैं आप इसको ऐसे लिख सकते हैं पाई 3 प्योंको जाएगा 1 और 125 को आप वह पता है 5 पाई 3 और 1 पाई 3 की फॉर्म में लिख सकते हैं इसकी फॉर्म में लिख सकते हैं आप और आप इससे लिखते हैं तो यह जाएगा 1 ऊपर 5 to the power 3 multiply हो जाएगा 1 by 3 से जिससे की यह 3 से 3 cancel हो के 1 हो गया यह कि 1 upon 5 या 5 to the power minus 1 is your student question number third जो है वो है simplify 2 to the power 2 by 3 इन 2 में है 2 to the power 1 by 5 आपको पता बेस सेम पावर एड़ होती है तो यह हो जाएगा 2 2 to the power 3 plus 1 by 5 यह सब पावर में है 2 इनका LC में लोगा 5 और 3 का हो जाएगा 15 5 to the 10 plus 1 था तो 3 और यह हो जाएगा 2 10 plus 3 13 upon 15 यह आपका answer है इसके बाद दूसरा दे रखा है 1 और आप देखते हैं 3 to the power 3 denominator में उपर जाएगा तो इसके sign change हो जाएगे तो आप जब इससे लिखते हैं तो यह हो जाएगा 3 ऊपर जब आएगा तो यह इसकी power minus 3 हो जाएगी और bracket के बाहर 7 है यह दूनों multiply होते हैं आप जानते हैं तो 3 to the power exponent में आपने कर रखें तो minus 3 into 7 यह कि हो जाएगा 3 to the power minus 21 is your answer इसके बाद आप देखते हैं यह दिया 11 to the power 1 by 2 upon 11 to the power 1 by 4 यह उपर ले जा सकता हूं है इसको denominator को यह हो जाएगा 11 to the power 1 by 2 और जब यह उपर आएगा तो यह multiply महीं आएगा लेकिन इसकी power होगे minus 1 by 4 base same power add तो यह हो जाएगा 11 1 by 2 plus minus 1 by 4 11 plus minus minus यह होगा तो यह होगा 1 by 2 minus 1 by 4 यह power में है इसके 11 दोनों का LCM दोंगा 4 आएगा और 2 to the 4 तो यह 2 हो जाएगा इसमें तो कोई यह नहीं 1 यह 2 है तो यह हो जाएगा आपका 11 और यह 2 minus 1 this is 2 minus 1 upon 4 तो 2 minus 1 upon 4 इस 11 to the power 1 by 4 now this is your d part 7 to the power 1 by 2 8 to the power 1 by 2 आपको याद होगा कि exponent में इस तरीके से होता था तो यह multiply होके भी जो power दोनों मिल जाती थी अब इसी form में यह है a to the power m into b to the power m तो मैं इसको इस तरीके से common करके लिख सकता हूं और power को भार लिख सकता हूं इस form में तो आप यह समझे 7 into 8 उसी form में लिख सकता हूं और power क्या इसकी 1 by 2 जोकि दोनों में common है 7 into 8 is 56 power क्या 1 by 2 यह इसका answer है बंड़ की दोनों